जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defence Gyan यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं जो इजरायली मिलिट्री पावर है उसका Comparison करेंगे हम हमास की जो मिलिट्री पावर है उसके साथ। दोनों में से कौन ज़्यादा पावरफुल है। वैसे तो आपको पता ही होगा इसराइल ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन वो कौन कौन से हथियार हैं, वो कौन कौन सी ऐसी शक्तियाँ हैं जो हमास के पास हैं जिसकी बदौलत जो है वो इसराइल जैसे पावरफुल देश को भी परेशान करके रख देता है और काफ़ी ज़्यादा दिक्कत क्रिएट करता है इसराइल के लिए। तो सब कुछ जानने वाले हैं इस वीडियो में और ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि इन दिनों जो है हमास और इसराइल का जो है झड़पें और युद्ध चल रहा है और अक्सर ये जो है चलता ही रहता है। तो यहाँ पे ये आपका जानना जरूरी है कि इन दोनों में से कौन ज़्यादा ताकतवर है। तो मैं आपको ये बता दूं, जो गाजा स्ट्रिप है जो कि करीब ही फिलिस्तीन का ही पार्ट है, या कहें जो फिलिस्तीन है वो दो हिस्सों में बढ़ चुका है, एक है गाजा स्ट्रिप और एक है वेस्ट बैंक। जो गाजा स्ट्रिप है उसको रूल करता है हमास और हमास को काफ़ी ज़्यादा जन समर्थन मिलता है वहाँ के लोकल पॉपुलेशन द्वारा, वो चाहे फिर डर की वजह से मिलता हो चाहे वो फिर किसकी भी वजह से मिलता हो। तो जो हमास है वो काफ़ी ज़्यादा ताकतवर बन गया है और हमास जो है इसराइल की नज़र में एक तरीके से आतंकवादी संगठन है और उसको बहुत सारे देश जो है मान्यता नहीं देते हैं और बहुत से देश इसको मान्यता भी देते हैं। बात की जाए इसराइल की मिलिट्री पावर की, इसराइल के पास कितनी मिलिट्री पावर है, तो टोटल जो इजरायली मिलिट्री पावर है जिसको इजरायली डिफेंस फोर्सेस कहा जाता है, इसमें टोटल जो स्ट्रेंथ है वो करीब करीब एक लाख अस्सी हज़ार के करीब है। इसमें ग्राउंड फोर्सेज भी हैं, नेवी भी है और एयरफोर्स भी है। वहीं जो हमास है इसके पास कोई भी एक्टिव आर्मी नहीं है। इनके पास जो है लड़ाके हैं जिनको ये जिहादी कहते हैं, जिनकी संख्या जो है पंद्रह से बीस हज़ार के बीच में है, जिनको हमास जो है कासम ब्रिगेड्स बुलाता है और ये काफ़ी ज़्यादा जुनूनी योद्धा है। अगर इसराइल जो है ग्राउंड अटैक करता है तो इसराइल को बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से ये जो है कासम ब्रिगेड के जो है लड़ाके हैं, जो हमास के लड़ाके हैं, काफ़ी कड़ी टक्कर दे। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस हथियार से रिलेटेड डिप्लोमेटिक जो न्यूज होती है उनसे रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं। तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसराइल का जो रक्षा बजट है वो करीब करीब बीस बिलियन डॉलर है, जो कि दुनिया में पंद्रहवें नंबर पे आता है रक्षा बजट के मामले में। वहीं जो हमास है इनका कोई भी रक्षा बजट जो है पब्लिकली नहीं है, कितना जो है अपने जो लड़ाके हैं जो हथियार वगैरह पे खर्च करते हैं वो पब्लिकली अवेलेबल नहीं है। इसराइल की जो मिलिट्री है, जो टोटल स्ट्रेंथ है वो करीब करीब एक लाख अस्सी हज़ार है, लेकिन इसको बहुत ही तेज़ी से जो है इसराइल कुछ ही दिन के अंदर जो है तीन मिलियन यानी तीस लाख में बदल देता है। क्यों? क्योंकि जो इसराइल में जो सारे के सारे जो अठारह साल से ऊपर के लोग हैं उनको मिलिट्री ट्रेनिंग जो है अनिवार्य है। तो इसी वजह से जो इसराइल है उसके पास जो है सारी की सारी पॉपुलेशन एक तरीके से जो है मिलिट्री की तरह ही काम करती है। वहीं जो हमास है वो उस पर कोई भी इस तरीके की प्रॉपर प्लानिंग नहीं है। जो इजरायली वेपन सिस्टम है, जो इजरायली वेपन टेक्नोलॉजी है, दुनिया में जानी मानी जाती है और दुनिया के कई देश जो है उनसे हथियार खरीदते हैं। भारत भी जो है इसराइल से हथियार खरीदता है। वो डोमेस्टिकली मतलब प्रोडक्शन उनका होता है जो इजरायली वेपन है। वहीं हमास के पास कोई भी इस तरीके का सिस्टम नहीं है। वो जो प्रोड्यूस करते हैं वो कुछ रॉकेट्स और कुछ मिसाइल्स ही जो है उनको बनाते हैं। और जो इसराइल है उसके पास जो है नेवी की जो संख्या है वो करीब करीब दस हज़ार के करीब है जो एक्टिव पर्सनल हैं, जिनमें चार कॉर्वेट्स, आठ मिसाइल बोट्स, पाँच सबमरीन और पैंतालीस पेट्रोल बोट्स हैं। और हमास के पास कोई भी नेवी नहीं है। बात की जाए एयरफोर्स की, तो जो इजरायली एयरफोर्स है दुनिया की जो है कह सकते हैं ग्रेटेस्ट और सबसे ज़्यादा एडवांस एयरफोर्सों में से एक है। उनके पास जो है सात सौ से ज़्यादा फाइटर एयरक्राफ्ट हैं। इनमें एफ सिक्सटीन से लेके एफ थर्टी फाइव जो कि स्टील्थ फाइटर जेट है वो भी मौजूद हैं। और दुनिया भर की जो उनमें मिसाइल लगती है वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस। हमास के पास कोई भी जो है एयरफोर्स नहीं है। यहाँ तक कि जो हमास है उसके पास जो है एयर डिफेंस सिस्टम भी नहीं है। इसकी बदौलत जो है इसराइल के जो लड़ाकू जहाज हैं वो गाजा स्ट्रिप में बमबारी करते हैं, बॉम्बार्डमेंट करते हैं, हमला करते हैं और वापस बहुत ही आसानी से चले जाते हैं। इसराइल के पास न्यूक्लियर बॉम्ब से लेके बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल सब कुछ है और वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। तो ऐसी वो कौन सी चीज़ है हमास के पास जो है इसराइल को वो जिनसे परेशान कर देता है, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है इसराइल के लिए। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो क्रिएट करता है वो है रॉकेट्स। जो हमास जो है रॉकेट्स को बहुत ही बड़ी संख्या में इसराइल के ऊपर दागता है। ये अनगाइडेड होते हैं और इसको जो है जो इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम है, जो आयरन डोम है, वो जो है बेशक मार गिराता है, लेकिन उसमें जो है इसराइल के बहुत सारे पैसे खर्च हो जाते हैं। और जो हमास के पास रॉकेट्स हैं, जो मिसाइल्स हैं, काफ़ी ज़्यादा सस्ती हैं। और इस जो हमास है उसके पास कुछ मिसाइल्स हैं जिनकी रेंज जो है करीब करीब अब उसने बढ़ा ली है, डेढ़ सौ किलोमीटर तक कर दी है। इन मिसाइल्स का जो नेम है वो एम सेवेंटी फाइव है। इसकी जो रेंज है वो करीब करीब सेवेंटी फाइव किलोमीटर है। एक जो मिसाइल है वो है फज्र, इसकी जो रेंज है वो सौ किलोमीटर है। एक जो मिसाइल्स जो हमास ने डेवलप की है वो आर वन सिक्स जीरो, इसकी जो रेंज है वो एक सौ बीस किलोमीटर है। और इनके पास जो है एक आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम भी है जिसको ग्रेड सिस्टम कहते हैं, इसकी जो रेंज है वो 55 किलोमीटर तक है। लेकिन इन सब के बावजूद होते हुए भी जो हमास है फिर भी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है। लेकिन इसराइल को वो जो है बहुत सारी दिक्कत कर देता है इन छोटे छोटे हथियारों की बदौलत। इसके अलावा जो हमास है उसके पास बहुत सारी असॉल्ट राइफल्स हैं, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स भी हैं उनके पास, मशीन्स गन्स भी हैं, रॉकेट लॉन्चर भी हैं, ये सब कुछ तो है। लेकिन उसके पास जो है इसराइल जैसे वेपन नहीं है। लेकिन फिर भी जो इसराइल उससे सौ गुना ज़्यादा ताकतवर है, लेकिन फिर भी इसराइल को वो इतना दिक्कत दे देता है इन छोटे हथियारों के बदौलत। उसके पास अगर ये सारे वेपन्स आ गए, एक active army, air force, navy आ गई, तो इसराइल को बहुत ही ज़्यादा चुनौती दे सकता है जो हमास। उन्नीस सौ सड़सठ में जो है छः छः देशों ने जो है इसराइल पे हमला किया था और सबके सब हार गए थे। तो इसराइल को हराना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है, तो हमास भी नहीं हरा सकता, ये तो एक फैक्ट है। और एक जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, क्या भारत में जो है अनिवार्य मिलिट्री ट्रेनिंग होनी चाहिए जो 18 साल से ऊपर के युवक हैं उनके लिए या नहीं? आप क्या सोचते हैं इसके ऊपर कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस हथियारों से रिलेटेड ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।